Good morning class second. How are you? Now open your science book and open your second lesson. Your second lesson kinds of plants. यानी कि यहाँ पे आपको प्लांट्स की लाइफ के बारे में दे रखा है, पौधों की जीवन कैसे होता है और काइंड्स ऑफ प्रकार मतलब उनके प्रकार क्या होता है। अब यहाँ से हम रीड करेंगे। We see many kinds of plants around us. हमारे चारों तरफ बहुत से प्रकार के पौधे होते हैं। Plants have different shape and size. Plants के क्या होते हैं, अलग अलग आकार होते हैं, अलग अलग उनकी आकृति होती है। Some plants are very big and tall. कुछ प्लांट्स पौधे बहुत ही लंबे होते हैं, टॉल होते हैं ना, बहुत ही बड़े और लंबे। Some plants are small, और कुछ पौधे आपने क्या देखे होंगे, छोटे। Some plants are very small. Grass is a such a plant. अब कुछ पौधे तो इतने छोटे होते हैं जो छोटी छोटी घास जमती है ना, छोटी छोटी घास, इतनी छोटी होती है वो घास। अब देखो बेटा ट्रीज, ट्रीज मतलब आप सबको पता है, ट्रीज मतलब होते हैं पेड़। Big and tall plants are called tree. जो बहुत बड़े लंबे ऊंचे होते हैं उनको हम कहते हैं ट्री। उन पौधों को हम क्या कहते हैं, tree. They have broad and strong, बहुत ही मजबूत स्ट्रांग होते हैं वो, उनकी स्टीम्स तने। The stem of the tree is called trunk. उनके जो तने होते हैं उनको हम कहते हैं trunk. The trees stand straight and grow to very high. ये पेड़ क्या होते हैं, बहुत ही स्ट्रेट सीधे होते हैं और उनकी ऊंचाई बहुत लंबी होती है। मोस्ट ट्रीज हैव ब्रांचेज. बहुत से ट्रीज की क्या होती हैं, शाखाएं भी होती हैं, ब्रांचेज भी होती हैं उनकी शाखाएं। Banyan, neem, gulmohar, peepal and mango trees have branches. ये देखिए बरगद, नीम, मन, गुलमोहर, पीपल एंड मैंगो, आम के पेड़ में क्या होती हैं, बहुत सारी टहनियाँ होती हैं। ये देखो मैंगो ट्री आपने देखा ही होगा, ये है गुलमोहर का और ये है पीपल का। तो क्या बताया आपको, जो ऊंचे होते हैं, लंबे होते हैं और सीधे होते हैं वो होते हैं पेड़, trees. Now turn your page. Some trees like coconut trees and date palm have no branches. अब कुछ पौधे पेड़ ऐसे भी होते हैं जैसे कोकोनट यानी कि नारियल का पौधा और डेट पाम यानी कि खजूर का, इनकी ब्रांचेस नहीं होती हैं। ये देखिए the trees grow for many years, ये बहुत सालों तक बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आया श्रब्स। श्रब्स मतलब होता है बेटा झाड़ियाँ। क्या होता है, झाड़ियाँ। Some small bushy plants are called shrubs. जो छोटी झाड़ीदार पौधे होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, श्रब्स कहते हैं। झाड़ी, झाड़ियाँ होती हैं जिनमें।
They have hard stems with many branches. उनकी क्या होती है? उनकी जो ब्रांचेज होती हैं, अलग अलग जो टहनियाँ होती हैं, थोड़ी हार्ड होती हैं, बहुत सारी होती हैं। They live for few years. वो कुछ सालों तक ज़िंदा रहते हैं। ये वाले प्लांट कुछ सालों तक ज़िंदा रहते हैं। Rose, hibiscus, cotton, jasmine and mehndi are shrubs. ये देखो, रोज़, कॉटन, जैस्मिन, मेहंदी, गुलाब का पौधा होता है, कोकोनट का पौधा होता है, जैस्मिन फूल का पौधा होता है। ये किसमें आते हैं? श्रब्स में, मतलब झाड़ीदार पौधे में। ओके, अब टर्न your page. अब है बेटा हर्ब्स। हर्ब्स किसे कहते हैं? हर्ब्स मतलब होता है जड़ी बूटियाँ। क्या होता है? जड़ी बूटियाँ। Very small and non bushy plants are called herbs. जो बहुत ही छोटे होते हैं और जिनमें झाड़ियाँ नहीं होती हैं उन्हें कहते हैं herbs. They are smaller than shrubs. वो किससे भी छोटे होते हैं? श्रब्स से भी छोटे होते हैं। जो भी हमने झाड़ीदार पौधे पढ़े थे ना, उनसे भी छोटे होते हैं हर्ब्स। क्या होते हैं? छोटे herbs. They have soft, thin and weak stems. इनकी जो तने होते हैं बहुत ही सॉफ्ट, पतले और कमज़ोर होते हैं। They are seasonal vegetable and flowering plant. ये क्या होते हैं? एक ही सीज़न में होते हैं, सीज़न में होते हैं, उसके बाद ख़त्म हो जाते हैं। Common herbs are corn, wheat, rice, spinach, lady fingers, tomato, brinjal and mint. अभी हमको कुछ हर्ब्स के एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे कॉर्न, भुट्टा, ठीक है, वीट मतलब गेहूँ, राइस, स्पिनच, लेडी फिंगर्स, भिंडी, पालक, टमाटो टमाटर, ब्रिंजल मतलब बैंगन और मिंट मतलब पुदीना। ये क्या होते हैं? कुछ ही टाइम होते हैं, उसके बाद क्या होते हैं? ये ख़त्म हो जाते हैं। ज़्यादा दिनों तक ये ज़िंदा नहीं रहते हैं, सूख जाते हैं ये। तो ये क्या होते हैं? हर्ब्स होते हैं। अब आया क्लाइंबर्स। अब बेटा क्लाइंबर्स क्या होते हैं? Some plants have weak and weak stems and can not stand on their own. कुछ पौधे ऐसे होते हैं उनके तने इतने कमज़ोर होते हैं कि वो खुद से खड़े नहीं रह पाते हैं। They need a support to stand. उनको खड़ा रहने के लिए हम क्या करते हैं? स्टैंड की ज़रूरत होती है। These plants are called climbers. इनको हम क्या कहते हैं? क्लाइंबर्स, यानी कि लताएं, बेल होती हैं जिनकी, ठीक है। They climb on other plants और ऑन अ सपोर्ट। ये किसके ऊपर चढ़ते हैं? जो दूसरे पौधे होते हैं उनके ऊपर चढ़ के सहारा लेते हैं।
Money plant, grape vine, bean, pea and morning glory are climbers. आपके घर में मनी प्लांट का पौधा होता है, देखते हो आप? हम उसको डोरी से लगाते हैं या उस पर छोटा सा डंडा करते हैं, तब वो खड़ा होता है। पी, मटर। मटर में भी हम डंडे लगाते हैं, वरना वो लटक जाता है और नीचे ही गिरता रहता है। ग्रेप्स ग्रेप्स की वाइन होती है जो ग्रेप्स की अंगूर की बेल होती है, उसको भी हम क्या करते हैं, किसी स्टैंड के सहायता से उसको खड़ा करते हैं। यानी कि क्लाइंबर्स को क्या होती है, स्टैंड की ज़रूरत होती है, वो अपना आप खड़ा नहीं हो पाता है। Okay, now turn your page. अब आगे आपके पास बेटा वाटर प्लांट्स। वाटर प्लांट्स मतलब जो पौधे पानी में रहते हैं। Some plants grow in water. कुछ पौधे कहाँ उगते हैं? पानी में। They have soft stems. ये भी इनके तने भी क्या होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। Lotus and water lily are water plants. देखो लोटस कमल और जो वाटर लिली होता है ये पानी में होते हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं, वाटर प्लांट कहते हैं। थ्रोनी प्लांट्स, थ्रोनी मतलब होता है कांटे। कांटे वाले पौधे क्या होते हैं बेटा? सम प्लांट्स have thrones. कुछ पौधों में क्या पाए जाते हैं, कांटे पाए जाते हैं। Cactus and rose plants have thorns. Cactus में और रोज प्लांट में क्या होते हैं, कांटे होते हैं। The thorns protect the plant. ये कांटे ही पौधों की क्या करते हैं, सुरक्षा करते हैं। Have you ever plucked a rose? क्या आपने कभी रोज़ का पौधा तोड़ा है? The sharp thorns can prick us if we are can not careful. अगर आपको आपको पता नहीं होगा कि इसमें कांटे हैं तो आ, आप गुलाब का पौधा गुलाब तोड़ने जाओगे तो आप पे कांटे चुभ जाएंगे। इसलिए कांटे ही इन पौधों की सुरक्षा करते हैं। आप now turn your page. अब है क्रीपर्स। क्रीपर्स क्या होता है बेटा? ये देखिए creepers. Some plants with very weak stem spread out on the ground. कुछ पौधों के तने इतने वीक कमज़ोर होते हैं, फैले रहते हैं पूरे ग्राउंड में, जहाँ पे ये बोए रहते हैं वहाँ फैले रहते हैं। They are called creepers. उन्हें क्या कहते हैं? Creepers. Watermelon, melon, pumpkin plants are creepers. देखिए वाटरमेलन होता है यानी कि तरबूज हम खाते हैं, मेलन खरबूजा होता है और पम्पकिन मतलब कद्दू होता है। इन्हें हम कहते हैं क्रीपर्स। क्या कहते हैं? क्रीपर्स कहते हैं। लाइफ ऑफ प्लांट्स, इनका जीवन देखते हैं। Some plants live for a long time and some plants live for a short time. कुछ पौधे क्या होते हैं, बहुत लंबे साल तक रहते हैं और कुछ पौधे बहुत ही छोटी अवस्था में ही ख़त्म हो जाते हैं। Trees have a long life and life for many years. जो एक पेड़ होता है उसकी लाइफ बहुत बड़ी होती है और बहुत ही सालों तक ज़िंदा रहता है।
Shrubs also have a long time. जो श्रब्स होती हैं, झाड़ीदार पौधे होते हैं, इनकी लाइफ भी क्या होती है, थोड़ा बड़ी होती है। But they not do but they do not live as long as tree. लेकिन इतनी लंबी भी नहीं होती है कि जैसे पेड़ की आयु होती है, इतना लंबा जो नहीं जीते हैं वो नहीं रहते हैं जितना पेड़ रहता है। Herbs lives for a short time. और जो हर्ब्स होते हैं, जड़ी बूटी, छोटे छोटे पौधे होते हैं, वो तो बहुत ही शॉर्ट टाइम तक, एक ही सीज़न तक रहते हैं। Most herbs live only for one season. ज़्यादातर जो हर्ब्स होते हैं वो एक ही सीज़न में होते हैं। यहाँ पे आपने बेटा पढ़ा इस लेसन में प्लांट्स के, डिफरेंट प्लांट्स के बारे में पढ़े और उनकी लाइफ के बारे में पढ़ा। कल हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। ओके, आप एक बार फिर से इस वीडियो को देखिए केयरफुली और अपना, अपनी बुक भी निकालिए और देखिए, समझिए उसको। ओके।